ओम श्री परमात्मने नमः। अष्टावक्र महागीता पंद्रवा प्रकरण सूत्र पंद्रह। यह मैं हूँ, यह मैं नहीं हूँ, ऐसे विभाग को छोड़ दे, सब आत्मा है, ऐसा निश्चय करके तू संकल्प रहित हो, सुखी हो। यह संपूर्ण सृष्टि एक है, अखंड है, उस एक आत्मा का ही विस्तार मात्र है। इसमें भिन्नता कहीं नहीं है। नाम रूपों की भिन्नता से अज्ञानी भिन्नता देखता है, वह खंड खंड में देखता है, उसे हिंदू, मुस्लिम, ईसाई दिखाई देते हैं। उसे जड़ चेतन, मनुष्य, जीव जंतु में भेद दिखाई देता है। वह जीव और आत्मा में भेद देखता है, आत्मा और परमात्मा में भेद रखता है। यह भेद ही दुखों का कारण है। सृष्टि एक ही सत्ता है, इसका विभाजन करना ही अज्ञान है। द्वैत दृष्टि के कारण ही दुखों का जन्म होता है। समग्र की अनुभूति हो जाना ही ज्ञान है, यही धर्म है। समग्र ही जीवन है, यही ब्रह्म है। इसी एकीकृत अस्तित्व को उपलब्ध होना ही धर्म है। खंड खंड में विभाजन करना ही अधर्म है, अज्ञान है। अहम ब्रह्मास्मि की घोषणा ऐसे ही धर्म की घोषणा करना है। यह अहंकार नहीं है, बल्कि उस अखंड की, उसी समग्र की अनुभूति है कि मैं और ब्रह्म एक ही है, भिन्न नहीं है, दो का कोई स्थान नहीं है। सब कुछ छोड़ देने से, भस्मी लगा लेने से, भीख मांग कर खाने से, गिड़गिड़ाने एवं याचना करने से, दंडवत करने से, विनम्रता दिखाने से, क्षमा याचना करने से अहंकार नहीं मिटता। अहंकार इस एक की अनुभूति हुए बिना मिटता नहीं। यह धर्म की पराकाष्ठा है कि आत्मा एक है, सब उसी का विस्तार है, वही सर्वत्र व्यापक है। भिन्नता की प्रतीति ही अज्ञान है एवं एकत्व का अनुभव हो जाना ही ज्ञान है, यही मुक्ति है। इसलिए अष्टावक्र कहते हैं कि हे जनक, मैं वही ब्रह्म हूँ अथवा मैं वह नहीं हूँ, उससे भिन्न जीव मात्र हूँ। परमात्मा और मैं भिन्न हूँ, ऐसे भेद दृष्टि को, ऐसे विभाग को छोड़ दे, क्योंकि सोहम शिवोहम आदि कहना भी भेद दृष्टि ही है। जिसे उस शिव या ब्रह्म का ज्ञान नहीं होता, वही ऐसा कहता है। ज्ञान होने पर, जान लेने पर मैं बचता ही नहीं, फिर मैं वही हूँ कहने का कोई अर्थ ही नहीं रह जाता।
इसलिए सब आत्मा ही है, भिन्नता कहीं है ही नहीं। ऐसा निश्चय करके तू संकल्प रहित हो, सुखी हो। एक ही अनुभूति से ही सभी संकल्प गिर जाते हैं एवं मनुष्य सुखी व शांत हो जाता है। सूत्र सोलह। तेरे ही अज्ञान से विश्व है, परमार्थतः तू एक है, तेरे अतिरिक्त कोई दूसरा नहीं है, न संसारी और न असंसारी। इसी क्रम में अष्टावक्र कहते हैं कि हे जनक, तुझे विश्व की अपने से भिन्न प्रतीति हो रही है। तू संसार को अपने से भिन्न समझता है, इसलिए मैं और विश्व तुझे दिखाई देते हैं। यह दो का विभाजन ही अज्ञान है। उसी अज्ञान के कारण यह विश्व है, अन्यथा परमार्थ में न तू है न यह विश्व, बल्कि एक ही आत्मा है। जो तू है वही यह विश्व है। इसी प्रकार संसारी और असंसारी का भेद भी अज्ञान के कारण है। ये सभी आत्मा हैं, अतः तू ही सब कुछ है। तेरे सिवा, तुझ आत्मा के सिवा कोई दूसरा है ही नहीं। सब आत्म रूप हैं, यही ज्ञान है, यही परम सत्य है। सत्य एक ही है, दो सत्य कभी नहीं होते। यह भेद ही अज्ञान है एवं अभेद ज्ञान है। अभेद के बीच जब अहंकार की दीवार खड़ी होती है, तब भेद दिखाई देता है। इसके गिरते ही सब अभेद दिखाई देता है, सभी संयुक्त प्रतीत होता है। अतः अहंकार ही अज्ञान है। यह आत्मा संसारी भी नहीं है, क्योंकि यह संसार में लिप्त नहीं है। यह असंसारी भी नहीं है, क्योंकि संसार उसी की अभिव्यक्ति है। ओम शांति शांति शांति।